आओ बिल्लाही मेरे शेहितवाने रजीम बिस्मिल्लाही रोख्वाने रहीम असलाम लेकुम दोस्तों मौफीने एक बार फिर आप लोगों के साथ अब वीडियो अपलोड करूं उसकी अलाइट सबस्क्राइब नहीं किया है वो चल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताके मेरी हराने वाले वीडियो अपलोगों तक पहुंच सके और साथ बैल के आईकॉन पर भी क्लिक कर लें ताके जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं उसकी अलाइट सबसे पहले आपको आए तो आईए हम लोग अपनी अफाइन्मेंट देखते हैं दोस्तों इस अफाइन्मेंट यह जो हमारी है है MgT fix 03 strategic management की इस में जो है हमें एक फार्मीट दिये गए हैं इसमें पहला जो फार्मेट दिया गया है वो external factor analysis का है इसके अंदर factors लिखे हुए है increasing competition है government support industries है high high likes है high in oil prices है availability availability of skilled manpower है तेकनोलोजी कल रिसोर्फिव के बारे में दिया हुआ है जी उसके साथ हमें ग्रोथ ऑफ पाकिफ्थानी कॉनमी और वेरीएशन कफ्टमर चाइसिव दिया हुआ है और फेकंड जो टेबल हमें दिया हुआ है वो इंटरनल फेक्टर अनलिफिव का दिया गया है इसमें भी का पॉपिशन है जी टेकनोलीजिकल अंडरिस्टेंडिंग है मार्केशियर है मैंजर मेंजमें एक्सपर्टीज है मार्केट आउट्रीच है जी क्लान रिलेशन्शिप है जी और ऑपरेशनल कैपबलेटी वेरा आगे हमें तीन इन फ्रमाजने डवीएन दी गए है इसमें नख्रीज दोच ऑनना है जी लीडिए है जी अजुपिश तब्हटेशीं देना है कि आपा सुपिश्टे क्क पाम हैं एकिपिच सथिव्यभी क्विकलो आंटो βामी रपरेशन जी टेरेशन मार्क Weवें एक्ट इन पैस्द रिलेशन दीन है जी में पेफ़िए है उनी इनक किन काम करने हैं एक तो हमने कंप्यूट करना है फ्कोर EFE का और IFE का दूसरा काम हमने करना है अन दी कल्कुलेशन आफ EFE and IFE we have to define which firm is diverse teacher आगे लाफ्ट में जो हमने करना है कि कौन फा important factor है dairy devian का with respect to EFE and IFE ये तीन काम हमने करने हैं इसमें हमने कल्कुलेट करना है जी external factor evaluation देखें फर्स्ट कॉलम के अंदर हमने वह फारे factor लिख दी है increasing competition and government sport for industries high in oil prices availability of skilled manpower technological advancement growth of Pakistan economy variation of customer choice है आगे second column के अंदर weight दिया हो गया 0.22, 0.13, 0.17, 0.21, 0.10, 0.05, 0.12 इसी तरह आएए आगे हमें forming का score दिया गया 4, 3, 3, 4, 3, 3, 4 इसी तरह हमें पोल्टरी का दिया गया 2, 2, 2, 1, 2, 2, 2 इस तरह हमें देरी का दिया गया 3, 2, 3, 3, 2, 3, 2 आगे हमने score निकालना है तो score निकालने के लिए हम क्या करते हैं कि जो हमें total forming का दिया गया इसको multiply करते हैं weight के साथ ठीक है जी वह हमने multiply किया मतलब 0.22 को multiply by 4 तो 0.88, 0.13, multiply by 3, 0.39, 0.17 को हमने multiply किया 3 के साथ 0.51, इसी तरह हमने 0.21 को multiply किया, 4 के साथ 0.84, 0.10 को multiply किया 3 के साथ 0.3, 0.05 को multiply किया 3 के साथ 0.15 और 0.12 को multiply किया 4 के साथ 0.48 और जब हमने इसका total किया तो हमारे पर 3.55 आ गया इसी तरह हमने पॉल्टि का calculate करना है जब अन्हें 0.22 को 2 के साथ multiply किया तो 0.44 0.13 को multiply किया 2 के साथ तो 0.26 0.17 को multiply 2 किया तो 0.34 0.21 को multiply 1 0.21 0.10 को multiply किया 2 के साथ तो 0.00 0.20 0.05 को multiply किया 2 के साथ 0.1 आ गया और 0.12 को multiply गया 2 के साथ तो 0.24 आ गया जी और इसका total जो weight है वो हमर पा 1.79 आ गया इसी तरह हमने dairy का calculate किया 0.22 को multiply by 3, 0.6, 6, 0.13 multiply by 2, 0.26, 0.17 को multiply by 3, 0.51, 0.21 multiply by 3, 0.63, 0.108 multiply by 2, 0.2 आ गया जी 0.12 को multiply by 2 तो हमारे पाफ 0.24 आ गया तो आगे हमारे पाफ जब हमने इसका total किया तो हमारे पाफ 2.65 आ गया अब नीचे हमें दिया हुआ यह जी table 1 external factor analysis rating 1 is considered as a low और 4 is considered as a high अब देखें हमारे पाफ forming का जो है वो 3.55 है it means के यह high rate है और पोल्ट्री का जो है 1.79 है और इसी तरह हमारे पाफ डेरी का 2.65 है तो सबसे low जो है वो पोल्ट्री का है because 1.79 है और इसी तरह जो का है वो 3.5 वो higher आ जाएगा जी यह हमारा हो जाएगा external factor evaluation इसी तरह हमने internal factor evaluation करनी है इसमें भी वह ही है जी अमारे पाफ फस्त कॉलम के अंदर factors दिये गा है financial position and stability, technological understanding है, marketing share है, management expertise है, market outreach in region है, client relationship है और operational capabilities है, इसी तरह हमें वीट में दिया गया 0.23 0.15 0.19 0.16 0.12 0.050 0.10 इसी तरह हमें forming का score दिया गया 3 3 4 4 3 4 3 4 3, poultry का दिया गया 3 2 1 1 2 2, इसी तरह हम डेरी का दिया गया 4 2 3 3 2 3 3 3 3 जब हमने इसका total score निकालना है तो वो 0.23 को multiply by 3 करेंगे, तो 0.69 0.15 को 3 के साथ 0.45 0.19 multiply by 4 0.7 6 0.16 multiply by 4 0.64 0.12 को multiply by 3 0.36 0.05 multiply by 4 0.2 0.10 multiply by 3 0.3 आ जाएगा जी इसी तरह हम पोल्ती का calculate करेंगे 0.23 multiply by 3 0.69 0.15 multiply by 2 0.3 0.19 multiply by 2 0.38 0.16 multiply by 1 0.16 आ गया 0.12 multiply by 1 0.12 आ गया 0.05 multiply by 2 0.1 0.10 multiply by 2 0.2 आ गया इसका total 1.95 इसी तरह farming का मत पास 3.4 इसी तरह अगर हम डेरी का calculate करेंगे 0.23 multiply by 4 0.92 आ जाएगा 0.15 multiply by 2 0.3 आ जाएगा 0.19 multiply by 3 0.57 0.16 multiply by 3 0.48 0.12 multiply by 2 0.24 0.25 multiply by 3 0.15 इसी तरह जाएगा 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 और इसका total 2.96 आ जाएगा तो यह भी हमें साथ दिया गया है कि वन जो है वो लो है और हाइज जो है वो 4 है 3.4 जो है वो है फॉर्मिंग का और पोल्ट्री का 1.9 यह सब से लो एस्ट है और डेरी का मिडल में आ जाता है जी 2.96 तो यह है हमारा internal factor evaluation with this calculation we have complete the requirement number one now we have moved to the requirement number two in which we have identified based on the calculation have to decide which division is diverse teacher के हम कौन सी division जाव डिवर्स टीचर करेंगे based on the calculation on internal factor evaluation as well as the external factor evaluation अब देकें forming का हमारे पास internal 3.4 है और इसी तरह external में 3.55 है इसी तरह पोल्ट्री का जो है वो 1.95 है और score EFE का जो है वो पोल्ट्री का 1.79 है और डेरी का जो 2.96 और 2.65 है तो सब से जो लो है वो 1.95 और 1.79 है based on the EFE and IFE तो हम लोग जो है जो हमारी पोल्ट्री वाली टेविय इसको diverse teacher कर देंगे क्योंकि इसकी जो rating है वो सब से low है तो यह हमारी second requirement हो जाएगी इसी तरह जो हम थर्ड में हमने यह देखना था कि कौन सा ऐसा factor है डेरी के अंदर वो हमारा सब से highest है तो देखें यहां पर मैंने factor ले लिए आगे उनके weight आगे उनके total score आ गया जी आगे का score आ गया इसी तरह IFE के अंदर वो हमने factor ले लिए आगे weight आ गया उनका score आ गया और आगे total score आ गया अब देखें इसमें जो third point है market share and hike in oil prices इनकी जो total weight score है वो सब से ज्यादा है as compared to the other factors तो हम कह सकते हैं कि most important factor in dairy division only with respect to the IFE and IFE is the market share and the hike in oil prices तो यह मतलब दो factor बन जाएंगे important factor है तो दोस्तों यह थी हमारी अफाइनमेंट उमीद है आप लोगों को कुछ idea मेल गया होगा अफाइनमेंट को हल करने का मॉफिन भाई की website www.ff.com देखते रहिए और वहां पर आपको mid term and final term के हवाले पास paper भी available है और भी काफी फ़रा material है इपी तरह मॉफिन भाई का channel youtube channel youtube.com slash vff4u वह भी देखते रहिए और मॉफिन भाई को दौाँ में याद रखिए थैंक्यू वेरी मच्छ दोस्तों अलाफिफ